जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन कैट सिक्स में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में एक बार फिर दरोगा की एक और नई बहाली दे दी गई है। आपको बता दें कि इससे पहले 1275 पद की वैकेंसी आई हुई है, इसके लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है अभी यहाँ पर, आप लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म भर लीजिएगा। उसी बीच एक और नोटिफिकेशन को जारी कर दिया गया है और ये मद्य निषेध उत्पादन और निबंधन विभाग से जारी किया गया है। एडवर्टीजमेंट संख्या तीन दो हज़ार तेईस है, क्योंकि इससे पहले भी मद्य निषेध में भी वैकेंसी निकाली गई थी और ये वैकेंसी आप देख सकते हैं यहाँ पे बीस अक्टूबर तक का ये अपडेट था, फाइनल रिजल्ट भी इसका दे दिया गया है। अब यहाँ पर फिर से यहाँ पर अवर निरीक्षक की जरूरत है, यानी कि दरोगा की जरूरत है, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो चलिए इस नोटिफिकेशन को देखते हैं और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उम्र सीमा क्या है, सैलरी क्या मिलेगी, मेरिट तक की जानकारी हम आपको देने देंगे, यहाँ पे संपूर्ण विश्लेषण करेंगे सिलेक्शन तक। तो इसको हमने यहाँ से डाउनलोड कर लिया है, आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको सेव करके रख लीजिएगा। चलिए देखिए इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें अपडेट की गई है। तो सबसे पहले तो हम बात करें तो ये सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है, यानी कि आपका जो है अवर निरीक्षक का वैकेंसी है, लेकिन ये मद्य निषेध उत्पादन विभाग को लेकर है, अपडेट की गई है। वैकेंसी देखिए बहुत ही कम है, लेकिन दो तरह की वैकेंसी है। एक आपका जो है अवर निरीक्षक मद्य निषेध, यानी कि यहाँ पर जो है तिरसठ पदों की वैकेंसी है और एक वैकेंसी निकाली गई है एकमात्र सीट के लिए है, जहां पर बिहार निगरानी सेवा संवर्ग से ये निकाली गई। दोनों ही दरोगा का ही वैकेंसी है, लेकिन ये विजिलेंस और ये प्रोविजन डिपार्टमेंट के लिए निकाली गई है। तो चलिए समझते हैं इनकी पदों के बारे में, जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसके समझेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन में कहा जा रहा है कि इस जो वैकेंसी का अपडेट दिया गया है, इसका जो सिलेक्शन होगा वो आपका प्रतियोगिता परीक्षा लिया जाएगा, यानी कि इसका एग्जाम होगा। और ये जो है चार नवंबर से इसका फॉर्म भरा जाएगा, पहली चीज़ तो। तो कल से यानी कि आपको देखिए तैयारी सब कुछ डॉक्यूमेंट्स का रख लेना है और चार नवंबर से इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। और उक्त पदों पर चयन हेतु यहाँ पर बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग की तरफ से ऑनलाइन आवेदन पत्र आपसे लिए जाएंगे। मैं फॉर्म भर के आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे फॉर्म को भरना है एक अलग वीडियो में। अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जा सकता है। आवेदन पत्र भरने के क्रम में अभ्यर्थी के पद से प्राथमिकता यानी कि प्रेफरेंस के विषय से पूछा जाएगा। अब यहाँ पर, यहाँ पर जब आपके प्रेफरेंस पूछे जाएंगे पदों का, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ से उस विषय से संबंधित प्रश्न भी आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो उसका यहाँ पर जो जानकारी देना पहले अनिवार्य होगा। मद्य निषेध उत्पाद निबंधन विभाग को यहाँ है, जहां पर अवर निरीक्षक मद्य निषेध तथा निगरानी विभाग की तरफ से बिहार सरकार ने पुलिस अवर निरीक्षक के पदों की नियुक्ति निकाली है।
अपडेट किया गया।
तो जिसके बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग इसको पढ़िएगा। इसके बारे में टोटल अपडेट दिया गया है कि किस विभाग से क्या-क्या अधिसूचनाएं मिली हैं, ये जानकारी आपको यहाँ से दी गई है। और जो भी पदों के लिए यहाँ पर आपसे शैक्षणिक योग्यताएं मांगी जा रही है, ये 2019 से संबंधित है नियमावली आपका, इस नियमावली के तहत ही आपका यहाँ पर जो जानकारी मांगा जाएगा। चलिए ये तो आप लोग देख ही लीजिएगा, लेकिन मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बता दूं। आवेदन की पात्रता आपका इंडियन होना, यानी कि ऑल इंडिया वैकेंसी है, ये पहली चीज़ तो बता दें। पुरुष और महिला आवेदन कर सकते हैं इसके लिए। अभ्यर्थियों का शैक्षणिक योग्यता एक आठ दो हज़ार तेईस, इसी को देखिए कट ऑफ डेट कहा जाता है। मैं आपको बता दूं कि कट ऑफ डेट से पहले तक का आपका सारा शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र यहाँ पे देना अनिवार्य है। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा या राज्य सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त से समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी कि आपका जो है यहाँ पर जो है एक अगस्त से पहले जो है ग्रेजुएट होना जरूरी है, स्नातक का डिग्री बोला जा रहा है उसके समकक्ष भी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। उम्र सीमा की गणना एक अगस्त से की जाएगी यहाँ पे, और अभ्यर्थियों का उम्र दिनांक जो है यहाँ पर एक अगस्त को मैट्रिक अथवा उसके समकक्ष प्रमाण पत्र देना अनिवार्य होगा, जिससे कि आपका एज कैलकुलेशन किया जा सकता है। अब यहाँ पर न्यूनतम एज क्राइटेरिया बीस साल रखा गया है, ध्यान में देख लीजिएगा, और जो मैक्सिमम एज क्राइटेरिया है वो सैंतीस साल रखा गया है, तथा महिलाओं के लिए बीस से चालीस साल रखा गया हर एक यहाँ पर कैटेगरी में। तो महिलाएँ जो है चालीस साल तक आवेदन कर सकती हैं, पुरुष सैंतीस साल तक आवेदन कर सकते हैं। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 20 से लेकर 40 साल तक ही रहेगी। अनुसूचित जाति जनजाति की जो महिलाएँ हैं और पुरुष हैं उनको 42 साल तक फॉर्म भर सकते हैं। जो भी छात्र वैसे अभ्यर्थी सरकारी सेवक में है, उच्चतर वेतन और सेवा संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेते हैं तो अधिकतम उम्र सीमा, आयु सीमा जो है पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी उनको। यहाँ पे एज में छूट मिलेगा उनको, जो कि यहाँ पे पहले से ही जॉब में है लोग, ठीक है। और जो है जिन्होंने नियमित सेवा किया है, है ना, उनको तीन साल का यहाँ पे छूट दिया जाएगा। असैनिक पदों पे है, यानी कि जो यहाँ पर नियुक्त है पहले से भूतपूर्व सैनिक है, एक सर्विसमैन में है, तो उनको तीन साल का छूट दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पे देखिएगा संतावन साल से उम्र ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखिए, कट ऑफ तिथि को ध्यान में रखते हुए ये आपका उम्र सीमा तय किया गया है। अब आगे चलते हैं, ये मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट आपको देना जरूरी है यहाँ पर, क्योंकि उसी से आपका एज कैलकुलेशन किया जाएगा। अभ्यर्थी का शारीरिक मापदंड ये भी जांचा जाएगा, ऊंची ऊंचाई, सीना और वजन, ये तीनों चीजें जांची जाएगी। तो यहाँ पे देखिएगा इसके लिए इसके लिए अंक नहीं मिलेगा, बट ये आपके क्वालिफाइंग है, मतलब ये अगर ये इस अनुसार नहीं रहा, इतना नहीं रहा, तो आप यहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे फॉर्म भरने के बाद भी। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, हाइट क्या होना चाहिए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर का हाइट होना चाहिए पुरुष वर्ग का, जो कि सामान्य और पिछड़ा वर्ग यानी कि जनरल और ओबीसी कैटेगरी के जितने भी लोग हैं। अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी में जाएँगे तो 160 सेंटीमीटर है, और अनुसूचित जाति जनजाति में आते हैं तो 160 सेंटीमीटर हाइट आपका होना चाहिए। सभी वर्गों की महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। अच्छा, ये जो हो गया आपका हाइट का हो गया। अच्छा, चेस्ट के लिए अगर बात करें तो पुरुषों के लिए इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए से उसका चेस्ट मेजरमेंट मापा जाएगा, जो कि यूआर कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी को लेकर बताया गया। और फुलाकर जो है कम से कम पांच सेंटीमीटर का डिफरेंस होना चाहिए, तो छियासी हो जाना चाहिए, ये ध्यान में रखिएगा। अनुसूचित जाति जनजाति के पुरुषों के लिए ये जो है उन्यासी सेंटीमीटर है बिना फुलाए और चौरासी है फुलाकर। और महिलाओं के लिए सीना मेजरमेंट नहीं होता है यहाँ पर। वजन जो है आपका महिलाओं का कम से कम अड़तालीस केजी होना चाहिए। तो बिल्कुल वही पैटर्न है यहाँ पर चेस्ट का भी और हाइट का भी, जो कि बिहार दरोगा में रहता है। अब आते हैं चयन के प्रक्रिया को लेकर, यानी कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। तो पहला आपका स्टेप है यहाँ पर जो कि आपका पीटी एग्जाम होगा। आवेदन पत्रों का संग्रहण यहाँ पे किया जाएगा, आप लोगों से जो आवेदन लिया जाएगा उसके अनुसार आपका दो लिखित परीक्षा होगा। लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, यथा प्रारंभिक और फिर मुख्य परीक्षा। लिखित परीक्षा में सभी पत्र जो है बहुवैकल्पिक प्रश्न आएंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, ये ध्यान में रखिएगा। लेकिन जो प्रथम चरण होगा आपका वो क्वालिफाई नेचर का होगा, वहां से क्वालिफाई करेंगे, कट ऑफ पार करेंगे तो आपको दूसरे चरण यानी कि मुख्य परीक्षा में भेजा जाएगा। प्रथम चरण में 200 अंकों का प्रश्न उत्तर पूछा जाएगा। हर क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो दो नंबर का होगा और निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे होगी, तो ये ध्यान रखिएगा। निगेटिव मार्किंग कितना, तो पॉइंट टू यहाँ पे जो है निगेटिव मार्किंग होता है पॉइंट टू जीरो। तो ये ध्यान में रखिए, दो घंटे का ये परीक्षा होगा, सौ प्रश्न कुल पूछे जाएँगे। तो सौ प्रश्न यानी कि आपका जो है दो सौ मार्क्स का ये पूरा पेपर होगा मार्क्स में अगर बताऊँ तो, ठीक है। अच्छा, तीस प्रतिशत से कम अंक लाएँगे तो वहाँ पे मुख्य परीक्षा में असफल रहेंगे। वैसे तो ये सिर्फ लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको कट ऑफ पार करना होता है, चूंकि यहाँ पे छात्र ज्यादा संख्या में फॉर्म भरते हैं। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर बीस गुना छात्रों को यहाँ पे लिया जाएगा। तो देखिए टोटल अगर देखा जाए तो चौसठ पोस्ट है, इसका बीस गुना छात्र यानी कि कितना हो गया, कुल बारह सौ अस्सी छात्रों को चयन किया जाएगा यहाँ पर, जी हाँ, मेंस के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बारह सौ अस्सी छात्रों का यहाँ पे चयन किया जाएगा। दूसरे चरण में जब मेंस में जाएँगे यहाँ पे तो इनमें से फिर जो है ना छह गुना छात्रों को लिया जाएगा, आगे मैं बताऊँगा। तो सफल अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा देना होगा और मुख्य परीक्षा में दो पत्र होंगे आपका, एक आपका हिंदी का होगा और एक आपका सामान्य अध्ययन का होगा। तो सामान्य हिंदी जो होगा ना ये क्वालिफाई पेपर होता है, सौ क्वेश्चन होगा, उसमें भी दो घंटे का ये परीक्षा होगा, तीस अंक लेकर आना, यानी कि सौ का मतलब सौ क्वेश्चन का मतलब कि दो सौ मार्क्स का है ना, दो सौ मार्क्स का थर्टी परसेंट यानी कि साठ नंबर लेकर आना है तो आप यहाँ पे पास हो जाएँगे। इसको पास करना जरूरी है सिर्फ, ठीक है, सामान्य हिंदी का। दूसरी जो दूसरा प्रश्न पत्र होगा ये सामान्य अध्ययन का होगा, सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित, मानसिक योग्यता, इन सबसे प्रश्न आपके पूछे जाएँगे। मैं इसका सिलेबस भी बता दूँगा, बिल्कुल उसी पैटर्न पे आपका एग्जाम होगा, ठीक है। सौ यहाँ पे कुल संख्या होगी, ये ध्यान में रखिएगा, और दो सौ पूर्णांक का ये पूरा परीक्षा होगा, जिसमें से आपको ये कट ऑफ मार्क्स निर्धारित करना होगा। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल होगा यहाँ पर दोनों चरणों में, ये याद रखिएगा। और उत्तर पुस्तिका दो प्रतियों में होगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी, ये ध्यान रखेंगे। अच्छा, यहाँ पे आपको बता दें कि मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर छह गुना छात्रों को देखिए बोला गया है। तो अब जो यहाँ पर कुल रिक्त संख्या कितनी है, चौसठ है, इसका छह गुना, अब बारह सौ अस्सी लोग आए यहाँ पे, अब इसमें से नहीं, अब ये जो है कुल वैकेंसी का छह गुना यानी कि लगभग जो है यहाँ पर छह चौका चौबीस और छह चार के छत्तीस और दो अड़तीस, मतलब कि यहाँ पर जो है तीन सौ चौरासी लोगों का जो है सिलेक्शन किया जाएगा। किसके लिए, तो ये आपका तृतीय चरण जो कि क्या है यहाँ पे पीईटी एग्जाम यानी कि शारीरिक योग्यता और दक्षता परीक्षा यहाँ पे जो होगा उसके लिए। तो तीन सौ चौरासी लोगों में से फिर छंट कर यहाँ पर जो है कुल चौसठ पदों का सिलेक्शन मेरिट लिस्ट बनेगा। तो इस तरीके से आपका मेरिट में जाने का है। अब मेरिट में सबसे इंपॉर्टेंट बनता है क्या प्रोसेस आपका, तो मेरिट के लिए आपको यहाँ पे दौड़ क्लियर करना है। दौड़ आपका जो है एक मील का होगा पुरुषों के लिए, यानी कि वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का होगा, जो कि छह मिनट तीस सेकंड यानी कि साढ़े छह मिनट में इसको कंप्लीट करना है। अब इसकी भी योग्यताएं हैं यहाँ पे, और महिलाओं के लिए एक किलोमीटर का दौड़ होगा जो कि छह मिनट समय इनको मिलेगा। अब हाइट यहाँ पे ऊँची जंप यानी कि हाई जंप के लिए यहाँ पे चार आपको अंक मिलेगा, चार फीट जंप करना है, चार फीट से कम कूदेंगे तो असफल हो जाएँगे, लेकिन वहीं पे महिलाओं को ये तीन फीट आपको जंप करना है, ठीक है, और तीन फीट से कम कूदने वाले को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये न्यूनतम अर्हता है यहाँ पे, ठीक है। जो लॉन्ग जंप है, अब यहाँ पे हाई जंप के बाद लॉन्ग जंप भी होगा, ये आपको बारह फीट करना है पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए नौ फीट करना है, इससे कम करेंगे तो डिस्क्वालीफाई है। गोला फेंक, यहाँ पर सोलह पाउंड का गोला फेंक होगा।
और यहाँ पर जो है ये 16 फीट फेंकना होगा। 16 फीट से कम फेंकने वाले पुरुषों को असफल घोषित कर दिया जाएगा। महिलाओं के लिए ये 12 पाउंड का गोला होगा और 10 फीट ही फेंकना होगा। तो ये इससे कम फेंकेंगे तो यहाँ से ये डिस्क्वालीफाई। तो इसी के आधार पर आपका बनेगा मेरिट। मेन इसमें दौड़ होता है जो कि साढ़े छः मिनट का ये आपका होता है और महिलाओं के लिए छः मिनट का होता है। दौड़ पूरी करने के बाद ही आपको ये ऊंची कूद, लंबी कूद या फिर गोला फेंक स्पर्धा में आपको भाग लेने का मौका मिलेगा। न्यूनतम जो है आपका मानदंड पूरा नहीं करने पर असफल यहाँ से घोषित हो जाएंगे। तो ये एक मेरिट बनने का प्रोसीजर है, ठीक है। उसके बाद आपका मेधा सूची यानी कि मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा इसी के आधार पे। और यहाँ पे जैसे कि बहुत सारे लोगों का नंबर अगर सेम आता है तो उनकी उम्र के आधार पे उनको जो है आगे बढ़ाया जाएगा। जिसका उम्र ज़्यादा होगा उनको प्रायोरिटी दिया जाएगा। अगर फिर भी वहाँ पे नंबर जो है क्लैश करता है, बहुत सारे लोगों का नंबर सेम मिलता है, तो उनके शैक्षणिक योग्यता के दशा में अभ्यर्थियों की वरीयता देखी जाएगी। दसवीं बोर्ड उन्होंने कब दिया था और अंग्रेजी माला वर्णमाला के आधार पर है ना, जैसे नाम उनका अभिषेक है, किसी का नाम अमन है, तो ये इसके अनुसार देखा जाएगा तो इसको प्रायोरिटी पहले दिया जाएगा। ये बात यहाँ पे लिखी गई है। मुख्य परीक्षा के आधार पर तैयार किए जाने वाला अंतिम मेधा सूची तैयार करके दिया जाएगा, जिसमें कि आपको कैटेगरी वाइज ये सारी चीज तैयार है। मतलब कि एक न्यूनतम आहारताएं हैं जो कि हर एक कैटेगरी का दिया गया है, लेकिन इस पर फोकस नहीं करना है। मेन फोकस करना है आपको दौड़ पे। दौड़ में ही अच्छा स्कोर लेकर आ जाना है ताकि इसकी जरूरत ना पड़े आप लोगों को। अंतिम रूप से चयन अभ्यर्थी को अनुशंसा बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा नियुक्ति प्राधिकार के नियुक्त नियुक्ति हेतु भेजी जाएगी, यानी कि आपका सिलेक्शन किया जाएगा, फिर आपकी ट्रेनिंग वगैरह होगी। तो ये आपका एक प्रोसीजर है दोस्तों यहाँ पे। और ये कैटेगरी वाइज जो है सीटों की संख्या दी गई है, टोटल तिरसठ पदों की मात्र संख्या है यहाँ पर। और यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ पे एक पद है जो कि आपका निगरानी विभाग के लिए है, वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। महिलाओं को इसमें आरक्षण है, यहाँ भी एक सीट पे ही आरक्षण है, एक ही सीट पे फाइट होगा जनरल के लिए, ठीक है। आरक्षण का प्रावधान, महिलाओं के लिए प्रावधान क्या क्या है यहाँ पर जो नियमावली आपका दिया गया, तो इसमें देखिए मेनली अगर कहें तो 35% का आरक्षण है महिलाओं के लिए, और जो कि बिहार से उनका बिलोंग करना चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। अदर स्टेट आते तो आप जनरल में फाइट करेंगे। बिहार राज्य के स्वतंत्रता सेनानी हैं अगर आप लोग, तो आप लोग के लिए भी यहाँ पर जो है दो परसेंट का छूट है, है ना, यहाँ वैकेंसी में तो दो परसेंट का आपको छूट मिलेगा। अब इन सब के लिए जो है आपको डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लेना होगा, और एक अगस्त दो हज़ार तेईस से पहले का आपका सारा डॉक्यूमेंट्स रेडी होना चाहिए। आप जनरल में है, है ना, तो आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आप फॉर्म भरते हैं तो वो ध्यान रखिएगा एक अगस्त 2023 से पहले का आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। दूसरी चीज, ये वित्तीय जो आपका वर्ष है ये 2023-24 का होना चाहिए, इसी के बीच का होना चाहिए और एक अगस्त से पहले का होना चाहिए, तो ये आप ध्यान रखिएगा। उसी तरह ओबीसी का भी है और एनसीएल अगर बनवाते हैं तो उसी तरह है, ठीक है। कट ऑफ डेट जो है ये ध्यान रखना एक अगस्त 2023 ही रखा गया है, इसलिए इस डेट से पहले का आपका सारा शैक्षणिक योग्यता हो या फिर आपका जो प्रमाण पत्र हो या आपका जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट वगैरह हो या फिर निवास प्रमाण पत्र हो, ये सब कुछ यहाँ से इसी डेट से पहले का कैलकुलेशन करके देखा जाएगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो फिर उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होने के बाद जो है आपका सिलेक्शन कर लिया जाएगा। अब इसके लिए जो है आपको फॉर्म भरना है, तो फॉर्म भरने की प्रक्रिया भी यहाँ पे दी गई है, ऑनलाइन ही आपको ये फॉर्म भरना है, ये मैं आपको फॉर्म भर के बता दूंगा, इसमें कोई भी यहाँ पे बड़ी चीज नहीं है, इसको मैं बता दूंगा, स्टेप बाय स्टेप देख लीजिएगा कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। चार नवंबर को ये फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। और इसमें फोटो वगैरह अपलोड होगा, सिग्नेचर अपलोड होगा, और क्या-क्या यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट्स हैं इसके ऊपर जो है मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा जिससे कि आपको सारी जानकारी हो जाएगी, ठीक है। अब मैं इसके लिए कल एक वीडियो जरूर बनाऊंगा, और इस वीडियो को आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं तो अभी इस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों को जानकारी हो जाए। और एक दूसरे का सपोर्ट कीजिए। जय हिंद। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। फॉर्म भरने का जो फीस चार्ज है वो यहाँ पे नहीं दिया गया है, लेकिन मैं आपको फॉर्म भरते समय बताऊंगा जब इसका लिंक एक्टिवेट किया जाएगा। तो कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। धन्यवाद।